हेलो एवरीवन, आज हम लोग कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में AMBIDENTATE LIGANDS के बारे में स्टडी करते हैं। देखिए AMBIDENTATE LIGANDS का क्या मतलब है ये हम यहाँ पे समझते हैं। देखिए आ, कुछ ऐसे लिगेंड हैं, एग्जाम्पल से हम इसको समझते हैं। कुछ ऐसे लिगेंड है जिसके पास ऐसी फैसिलिटी है कि उसमें more than one donor atom है। More than one donor atom का ये मतलब नहीं कि वो पॉलीडेंटेट है, ठीक है। हम लोग मोनोडेंटेट की बात कर रहे हैं और मोनोडेंटेट में कुछ ऐसे लिगेंड हैं जिनके पास ऐसी फैसिलिटी है कि उसमें वन बाय वन करके उसमें अलग-अलग एटम जो हैं वो अपना लोन पेयर डोनेट कर सकते हैं, लेकिन एक बार में एक कंडीशन में एक ही डोनेट करेंगे, फिर दूसरे कंडीशन में कोई दूसरा कर सकता है। जैसे एग्जाम्पल हम देखते हैं, जैसे हमारे पास सी एन माइनस है, ठीक है। तो देखिए सी एन माइनस की अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे कार्बन एटम है और यहाँ पे नाइट्रोजन एटम है, ठीक है। तो देखिए इसका अगर हम स्ट्रक्चर लिखते हैं तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से है और हम नेगेटिव चार्ज यहाँ पे कार्बन पे डाल रहे हैं। देखिए यहाँ पे कार्बन भी लोन पेयर डोनेट कर सकता है और मेटल के साथ कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना सकता है। तो इस कंडीशन में आप क्या देख रहे हैं, इस कंडीशन में आप देख रहे हैं कि सी एन माइनस में यहां पे कार्बन डोनर एटम का काम कर रहा है, ठीक है। दूसरा कंडीशन देखते हैं, अगर मैं इसको ऐसे लिख देता हूं, नेगेटिव चार्ज कार्बन के ऊपर है और यहां पे नाइट्रोजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। तो इस कंडीशन में नाइट्रोजन अगर मेटल के साथ क्या कर रहा है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है। तो देखिए एक ही आयन जो साइनाइड आयन है, इसमें आप देख पा रहे हैं कि एक कंडीशंस में आपका कार्बन जो है वो लोन पेयर डोनेट कर रहा है, जबकि दूसरे कंडीशन में नाइट्रोजन जो है क्या कर रहा है, लोन पेयर डोनेट कर रहा है। तो ऐसे अगर कोई भी लिगेंड काम करता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, that is known as ambidentate ligand, ठीक है। लेकिन ये बात याद रखिएगा कि वन कंडीशन में ये एक ही तरह के काम कर सकता है, यानी अगर कोई कंपाउंड है जिसमें कार्बन अगर लोन पेयर अपना दे रहा है तो नाइट्रोजन नहीं देगा, दूसरा अगर नाइट्रोजन लोन पेयर अपना दे रहा है तो कार्बन नहीं देगा। ये नहीं करना है कि एक ही कंपाउंड के अंदर दोनों से हम क्या करें, डोनेट करा दें, ऐसा नहीं होने वाला है, ठीक है। तो देखिए सी एन माइनस को हम लोग क्या लिखते हैं, साइनिडो लिखते हैं। क्या लिखते हैं, साइनिडो। तो देखिए अब हमें यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ सकता है कि भाई हमें कैसे पता चलेगा, अगर मान लीजिए कोई कंपाउंड का, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का आईयूपीएसी नेम दिया गया है, तो आपको कैसे पता चलेगा कि उसमें कार्बन डोनेट कर रहा है या उसमें नाइट्रोजन डोनेट कर रहा है। तो देखिए जब भी आप इसका नाम लिखेंगे, ठीक है, जब भी किसी भी कंपाउंड में जब सीएन में सी डोनेट कर रहा होगा तो उसके लिगेंड का जब भी नाम लिखेंगे तो हम वहां पे लिखते हैं साइनाइड और डैश लिख के वहां सी लिख देते हैं। इसका यह मतलब हुआ कि उस केस में हमारा साइनिडो लिखते हैं, साइनिडो और डैश लिखकर हम वहां पे सी लिख देते हैं। इसका यह मतलब हुआ कि अगर वहां पे सीएन लिगेंड है तो उस सीएन लिगेंड में डोनर एटम कार्बन है। उसी तरीके से अगर आपको एन डोनर एटम का काम कर रहा है तो वहां पे हम लिख देते हैं साइनिडो और डैश देकर हम क्या लिख देते हैं, एन लिख देते हैं। तो आप इस तरीके से नेम के बेसिस पे डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, कर सकते हैं कि कैसे किस कंपाउंड में कार्बन डोनेट कर पा रहा है और किस कंपाउंड में क्या कर रहा है, आपका नाइट्रोजन डोनेट कर रहा है। तो इस तरीके से हमने देखा कि जब कोई एक लिगेंड है और उसमें एक से ज्यादा एटम डोनर एटम का काम करने लगता है और ये जनरली MONODENTATE LIGAND होते हैं, तो वैसे केस में हम लोग उसको AMBIDENTATE LIGAND बोलते हैं। सेकेंड एग्जाम्पल लेते हैं, फिर समझते हैं हम लोग। देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल अगर हम देखें तो हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है, नेक्स्ट एग्जाम्पल की बात करें तो हम नेक्स्ट एग्जाम्पल ले रहे हैं O C N minus. O C N minus का अगर नाम आप देखते हैं, इसका नेम है साइनेटो, ठीक है, इसको हम लोग लिखेंगे साइनेटो। तो देखिए अब इस साइनेटो का अगर हम स्ट्रक्चर देखें, ठीक है, तो देखिए इसको हम लोग कुछ ऐसे लिखते हैं, ओ पे नेगेटिव चार्ज, सी और यहां पे आपका ट्रिपल बॉन्ड एन, ठीक है जी। तो देखिए यहां पे हमारा जो डोनर एटम है वो अभी यहां पे हमारा ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन यहां मेटल के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है। जबकि दूसरा केस अगर हम देखें, इसको हम ऐसे लिख देते हैं एन ट्रिपल बॉन्ड सी और ओ पे नेगेटिव चार्ज, ठीक है जी। और अब यहां पे अगर आप देखें तो अब यहां पे नाइट्रोजन जो है इसके पास भी लोन पेयर है। देखिए जिसके पास लोन पेयर होता है वो डोनर एटम का काम कर रहा है। तो इस केस में आप देखिए नाइट्रोजन डोनर एटम का काम कर रहा है, जबकि इस केस में ऑक्सीजन पे जो नेगेटिव चार्ज है, ऑक्सीजन एटम जो है ये यहाँ पे डोनर एटम का काम कर रहा है। तो देखिए अगर हम इसको नाम लिखना चाहें, इसका नाम अगर लिखें तो इसका नाम हम लोग कैसे लिखेंगे, तो देखिए इसको लिखेंगे हम लोग साइनेटो, और कौन एटम इसमें डोनेट कर रहा है, ओ एटम, तो डैश लिख के ओ लिख दीजिएगा। उसी तरीके से अगर यहां लिखना होगा तो साइनेटो और डैश लिखकर हम एन एटम लिख देंगे। तो देखिए ऐसे लिखने से आपको ये पता चल जाएगा कि ये AMBIDENTATE LIGAND तो है, लेकिन इसमें कौन एटम डोनेट कर रहा है और कौन एटम नहीं कर रहा है। तो इस तरीके से हमने साइनेटो को देखा। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं, नेक्स्ट हम देखते हैं कि नेक्स्ट हमारा जो है वो कौन सा है। तो देखिए नेक्स्ट है हमारा थायोसाइनेटो। तो थायोसाइनेटो को हम लोग कैसे लिखेंगे, तो चलिए एग्जाम्पल से देखते हैं। तो एग्जाम्पल नेक्स्ट है हमारा, इसका हम लोग लिख सकते हैं एस सी एन या सी एन एस लिख सकते हो, ठीक है, नेगेटिव रहता है इसके ऊपर। इसको हम लोग बोलते हैं थायो साइनेटो, ठीक है। अब चलिए इसको हम लोग देखते हैं। तो अगर आपके पास इसको स्ट्रक्चर लिखना चाहते हैं, इसका स्ट्रक्चर, तो आप इसका स्ट्रक्चर इस तरीके से लिख सकते हैं और नेगेटिव चार्ज हमारे सल्फर के ऊपर है। और दूसरे केस में हम इसका स्ट्रक्चर लिखें तो हम इसको ऐसे लिख रहे हैं, नेगेटिव चार्ज यहाँ पे सल्फर के ऊपर। अब आइए यहाँ पे हमारा डोनर एटम कौन सा है, सल्फर। सल्फर मेटल के साथ क्या कर रहा है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है। और यहाँ पे हमारा डोनर एटम है वो कौन सा है, नाइट्रोजन है। तो नाइट्रोजन यहाँ पे क्या कर रहा है, डोनर एटम का काम कर रहा है। तो ये दो अलग-अलग केस हो गया, ठीक है, एक ही लिगेंड है, अलग-अलग केस में अलग-अलग काम कर रहा है। तो अब हम इसको लिखेंगे, इसका नाम कैसे लिखेंगे, तो इसको लिखोगे थायो साइनेटो, और कौन सा एटम यहां डोनेट कर रहा है, सल्फर, तो सल्फर लिख दीजिएगा। इसके केस में आप क्या लिखेंगे, तो यहां भी आप लिखिएगा थायो साइनेटो, लेकिन यहाँ पे कौन सा एटम डोनेट कर रहा है, तो यहाँ पे नाइट्रोजन डोनेट कर रहा है, तो हम यहाँ पे नाइट्रोजन लिख देंगे। तो इस तरीके से हमने देखा कि साइनेटो भी यहाँ पे, थायोसाइनेटो भी यहाँ पे क्या काम कर रहा है, AMBIDENTATE LIGAND का काम कर रहा है। नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट हम अपना एग्जाम्पल लेते हैं और वो एग्जाम्पल है, नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल है और that is एन ओ टू माइनस, ठीक है। हम इसको लिखते हैं नाइट्राइटो। अगर इसको लिगेंड में अगर नाम लिखिएगा तो इसको नाइट्राइटो नाम देंगे, ठीक है। अब चलिए इसका स्ट्रक्चर देखते हैं। तो नाइट्राइटो का आप स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, एन ओ एन के साथ सिंगल बॉन्ड और ये डबल बॉन्ड और नेगेटिव चार्ज इस ऑक्सीजन के ऊपर है। दूसरा हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज इसके ऊपर है और यहाँ पे आपके पास क्या है, लोन पेयर है। तो यहाँ पे दो डोनर एटम है, एक तो ये ऑक्सीजन डोनेट कर सकता है और दूसरा नाइट्रोजन डोनेट कर सकता है, ठीक है जी। तो यहाँ पे जब ऑक्सीजन डोनेट कर रहा होगा तो नाइट्राइटो ओ लिखना है, ठीक है, याद रखिएगा। जब ऑक्सीजन डोनेट कर रहा है तो जब भी इसका आईयूपीएसी नाम लिखेंगे हम लोग तो नाइट्राइटो, नाइट्राइटो, ठीक है, तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा नाइट्राइटो और लिख देना होगा ओ। और जब ये एन डोनेट कर रहा होगा तो यहाँ पे लिखना होगा नाइट्राइटो और यहाँ पे लिख देना होगा एन। तो देखिए कितना सिंपल है, हमें इसको याद रखना होगा। और इस तरीके से आप देख रहे हैं कि कैसे एक ही लिगेंड है जो अलग-अलग कंडीशंस में अलग-अलग तरीके से क्या कर रहा है, काम कर रहा है। तो ये कुछ एग्जाम्पल थे किसके, ये कुछ एग्जाम्पल थे हमारे AMBIDENTATE LIGAND के, ठीक है। तो अगर आप AMBIDENTATE LIGAND को डिफाइन करना चाहते हैं तो AMBIDENTATE LIGAND को किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, तो आप AMBIDENTATE LIGAND को ये लिख सकते हैं कि वैसे लिगेंड होते हैं AMBIDENTATE LIGAND, ठीक है, जिसमें मतलब एक से ज्यादा एटम डोनर एटम का काम कर सकता है, ठीक है, लेकिन एक बार में एक ही एटम काम करेगा, ठीक है। तो इसको अगर हम डिफाइन करना चाहते हैं तो हम इसका डेफिनेशंस लिख सकते हैं। कैसे, तो देखिए अगर हम इसको मिटा देते हैं, इसको इरेज करते हैं और यहाँ पे हम इसका डेफिनेशंस लिख देते हैं। और डेफिनेशंस भी बहुत सिंपल है, तो अगर आप यहाँ पे समझ गए तो डेफिनेशन लिखना बहुत आसान हो जाएगा। तो हम लिख सकते हैं कि ligand which can use more than one, more than one donor site. Donor site का यहाँ पे देखिए क्या मतलब हुआ, डोनर साइट का मतलब हुआ कि जो एटम डोनेट कर रहा है donor site, but actually, but actually only one site is used is used at one time. ये मैंने आपको एग्जाम्पल में बताया कि एक बार में एक ही साइट का यूज लेना है, एक ही एटम डोनेट कर सकता है, ठीक है। एक बार में आप दोनों एटम से डोनेट नहीं करा सकते हैं। इज नोन एज, हम क्या लिख सकते हैं, नोन एज AMBIDENTATE LIGAND, ठीक है। तो this is known as AMBIDENTATE ligands. तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि कैसे आप AMBIDENTATE LIGANDS को डिफाइन कर सकते हैं और उसके एग्जाम्पल्स क्या-क्या है, ठीक है। तो देखिए अगर एग्जाम्पल्स हमने यहाँ पे देखा तो एग्जाम्पल्स हमने देखा कि सी एन माइनस हो सकता है जी, हमने देखा एस सी एन माइनस हो सकता है, हमने देखा एन ओ टू माइनस हो सकता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल है जिनको हमें क्या करना है, याद रखना। एक और है ओ सी एन माइनस। तो these are some examples of AMBIDENTATE ligand. तो आज हम लोग AMBIDENTATE LIGAND पढ़े, नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट लिगेंड के बारे में स्टडी करेंगे।